चीन ने एक बार फिर भारत को धम की दी है। चीन ने कहा है कि क्या होगा अगर हम उत्तरा खंड के काला पानी और कश्मीर में गुस जाएंगे। जो क्लाम मुद्दे पर चीन की ओर से इस प्रकार के लगातार बयाना रहे हैं। इस से पहले मंगलवार को भी कहा गया था कि भारत के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी 1962 वाली गालती दोहरा रहे हैं। चीन के सरकारी अकबार ग्लोबल टाइम्स के अनसार। चीन के विदेश मंत्राले में सीमा और सागर मामलों की उपमहा निदेशक वानवेनली ने कहा कि एक दिन के लिए भी अगर सिर्फ एक भारतीय सैनिक भी विवादित क्षेत्र में रहता है तो भी यह हमारी संप्रभता और क्षेत्रिय अखंता का उलंगन है। उन्होंने कहा कि अगर भारत गलत रास्ते पर जाने का फैसला करता है या इस खटना के बारे में कोई भ्रम र पिरते हुए कश्मीर का मुद्दा उठाया और भारत और नेपाल के बीच की काला पानी विवाद का जिक्र किया। उन्होंने कहा कि इस समय भारत के साथ बातचीत करना ना मुम्किन है अगर ऐसा होता है तो लोग बोलेंगे कि हमारी सरकार अक्षम है जब तक भारत अपने सेनेको को वापस नहीं बुलाता है तो बातचीत नहीं हो सकती है। आपको बता दे कि इस से पहले ग्लोबल टाइम्स पर जारी करीब डेर मिनिट के इस वीडियोर में अखबार के संपादक ने कहा है कि नए दिल्ली आज भी उननीस सब बासट के शवाहर लाल नहरू की तर आसा दे रहा है।